डियर स्टुडेंट्स, लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने DC to DC कनवर्टर के बारे में डिस्कस किया था, वहाँ पर हमने step-down chopper को देखा था और उसके बाद हमने control strategies of DC to DC कनवर्टर को डिस्कस किया था, तो वहाँ पर आप लोगों ने देखा था कि pulse width modulation technique सबसे अच्छी टेक प्रिफर कर सकते हैं, chopper को control करने के लिए, converter को control करने के लिए, तो आईए आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे step-up chopper के बारे में और उसके बाद दूसरा डिस्कस करेंगे step-up, step-down chopper के बारे में और फिर हम लोग कुछ numerical questions इन दोनों topic पर आज discuss करेंगे, आईए स्टार्ट करते हैं step-up chopper से, तो पहला कारण है कि step-up chopper की जरुत क्यों है, step-up chopper की जरुत हमें इसलिए है, कि जब हमारे पास 200V का DC supply दिया गया है, और जब हमारे पास सारे थारिस्टर, डायोट, सभी चीज़ें अवेलेबल हैं, स्विचेज, तो हम क्यों ना कु देखते हैं इसमें कि step-up chopper कैसे बनाया जाता है, मैं इसका circuit ड्रॉ कर दा हूँ, तो देखिए step-up chopper का circuit कैसा होता है, हमारे पास ये तो रहेगा ही, ये तो आपको chopper में रहना ही है, इसके बाद आप देखेंगे, यहाँ पर जो step-down ने अपने chopper लगाया था, यहाँ पर indu एक load लगा दिए, यहाँ पर एक load आप लगा दो, यहाँ पर एक load आपने लगा दिया, यह आपका inode current carry करेगा, यह load हमारा inode current carry करेगा, और इसके साथ सथ हम लोग क्या करेंगे, एक यहाँ पर diode भी लगाएंगे, यहाँ पर एक diode भी लगाएंगे, यह diode का function क्या है, इसको ह लेंगे यही हमारा चॉपर दिस इस यो चॉपर यह इंड़क्टर यह इंड़क्टर इसके अक्रॉस कुछ वोल्टेज होगा वियर अब हम लोग देखते हैं कि यह ऑपरेट कैसे करता है पाधी बाद तो यह इंड़क्टर जब आपने लिया है इंड़क्टर की कुछ ठीक ठ आपने अंगर जब आप यहां पर स्विच को आंग कर रहे हो आपको कैसा सब्सक्राइब यह इन पर एक पोटेंशिल ड्रॉक्ट प्रेट होगा और यह इंड़क्टर को चार्ज करना स्टार्ट करेगा इंड़क्टर को चार्ज करना स्टार्ट करेगा और यहां से करेंट फ्लो करेगा iL करेंट इक il फ्लो करेगा इस समय आउट्पुट वोल्टेज क्या होगा जिरो होगा इसमें आपका आॉट्पुट गोल्टेज वी наж will be equal to 0 वी наж will be equal to 0 कोई बी किसी प्रकार का कोई करेंट भीक करेंट और k parade load के त्रूट तो यह inductor क्या हो रहा है चार्ज हो रहा理 इनटर geschस्ट अर Unter the energy मैंगनेट के स्टोर करेंगा और स्टोर करके इंड़कर ने पने तंदृरसत हो जाएगा यहाँ आप विएस सपलाइस से अब दूसरा मोड क्या कहता है mode 2 mode 2 बतला रहा है mode 2 बतला रहा है कि अब दूसरे mode में chopper को off कर दीजिया जैसे ही आप chopper को off करेंगे जैसे ही आप chopper को off करेंगे फिर आपका circuit क्या होगा अब यह supply क्या करेगा this supply it will be now connected across the load it will be now connected across the load यह रहेगा plus minus V note plus minus V note और यहाँ पर एक diode तो आपका रहेगा यह diode हमारा रहेगा आप देखिए inductor की खास बातें आप समझेए यहाँ पर inductor energy store कर रहा था आप inductor के बारे में जानते हैं आपको मैंने network theory में बदलाया था कि inductor क्या करता है कि जब energy को release करने लगता है तो voltage का direction इसका change हो जाता है जब energy store कर रहा था voltage यह था plus minus जब inductor energy release करेगा तो इसका voltage का direction reverse हो जाएगा और current का direction same होगा यानि आप क्या किया कि यह source और inductor दोनों ने दोस्ती कर ली इन दोनों ने दोस्ती कर ली और यह दोनों मिलकर और energy किसको देंगे Vs और यह Vl है तो Vs प्लस Vl APR होगा V not के cross V not के cross क्या होगा Vs प्लस Vl यानि कि ज़्यादा voltage हमें APR होने लगा output voltage के साथ आपने देखा था step down chopper में maximum Vs voltage आप करा रहे थे यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर आपका Vl voltage Vs प्लस Vl voltage जाने का मतलब जा है अब मैं एक diagram बना रहा हूँ अब मैं एक diagram बना रहा हूँ क्योंकि इस diagram से ही आपको सब कुछ clear हो पाएगा मैं इस diagram में देखे current के बारे में बना रहा हूँ inductor current के बारे में यह inductor current क्या कर रहा है IL current जब आपने chopper को turn on किया था during t on period t on period क्या होगा current एक minimum value से maximum value बढ़ेगा और assume कर लिजे कि यह current linearly बढ़ रहा हूँ यहाँ पर आने कब यह inductor क्या करेगा अब आपने chopper को off कर दिया जब आप इस chopper को off करोगे तो यहाँ पर क्या होगा कि current अब decrease करेगा this current will decrease यह current decrease करेगा energy release किया जाएगा current decrease होगा यह current आपको कुछ इस तरह से मिलेगा यह current हमें कुछ इस तरह से मिलेगा clear फिर आपका current यहाँ बनेगा यहाँ current ढटेगा clear यहनि इस current को अगर I1 कर दे इसको अगर I2 कर दे यह current का graph रहा है यह हमारा T on period है और यह हमारा T off period है अब कहोंगे sir voltage का भी waveform हमें देखना है वाई voltage का भी waveform देख ले आपने क्या दिखा था T on period में voltage 0 है और T off period में आपको voltage मिल दा You are getting the voltage in T off period और यह voltage कितना मिल दा है यह voltage हमें मिल दा है Vs plus Vr Vs plus Vr यह voltage हमें मिल दा है यह voltage हमें मिल दा है अब आप कहोंगे sir यह Vr तो value करेगा time के साथ तो फिर आपने यह कैसे किया यह constant से कैसे आपने represent किया यह बहुत ही important question है कि यहाँ पर मैं constant दिख ला रहा हम एक value constant रहेगा लेकिन Vr आपका होगे change करेगा constant हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर current I linear है दिएवेटी constant हो जाएगा तो इसलिए Vs plus Vr यहाँ पर लिख रहा हूं यह linear है यह हमारा T of period और यह total time क्या होगे है यह total time हमारा T हो गया यहीं पर एक बात और आप note कर लीजिए आप देखो के numerical questions में आपको पूछा जाएगा कि step up chopper का pulse width calculate कीजिए find the pulse width of step up chopper तो pulse width किसको कहेंगा step up chopper का यह देखिए यहाँ से यहाँ pulse मिला ही नहीं तो pulse कहां से कहां मिलता है T of period में तो यह pulse width इसका कौन सा होगा T of period वाला इसका pulse width होगा आपको T of को ही कहेगा आप pulse width calculate करता हो आपको कहें ठीक है तुम T of की value में बतला दे रहा हो T of की value बतला कर उसे आप भेज देना clear तो अब हम लोग देखते हैं कि हमें derive करना है output voltage का expression तो output voltage का expression कैसे derive करेंगी mode 1 में क्या हो रहा इंड़क्टर एनर्जी स्टोर कर रहा तो भाई इंड़क्टर को ही इंड़क्टर है कितना इंणर्जी ऊ-tatt तो यहां पर वाई voltage इसका क्या है Vs, current क्या है, average current अगर ले ले तो I1 प्लस I2 by 2, I1 प्लस I2 by 2 यही average value होगा current का, I1 प्लस I2 divided by 2, into time क्या है, Tion, यह equation 1 हो गया, अब हम लोग मोड 2 में चलते हैं, मोड 2 में फिरा में W out, यानि जो मोड 2 में inductor क्या कर रहा है, energy, release कर रहा है, वाई energy release कर रहा है, तो हमने जैसे energy input, energy in हमने calculate किया, वैसे हम लोग क्या करेंगे, energy out को भी calculate कर लेंगे, तो energy out को calculate करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर VL का expression लिखेंगे, यह VL देखिए, यहाँ पर क्या होगा, VL minus Vs minus VL plus V0 equal to 0, from here you will like, VL equal to, VL will be equal to V0 minus Vs, VL will be equal to V0 minus Vs, तो जब VL V0 minus Vs के बराबर है, तो हम लोग W out क्या लिखेंगे, W out, it will be equal to, inductor voltage V0 minus Vs, यहाँ पर देखो, inductor का current क्या हो रहा है, I2 से I1 तक आ रहा है, फिल, I1 plus I2 by 2 कर दो, I1 plus I2 divided by 2 into, दूसरा क्या होगा, time T of, into T of, यह रहा मारा दूसरा, यह रहा पहला equation, यह रहा, दूसरा equation, अब हम लोग क्या करते हैं, इसमें, अब हम लोग क्या करेंगे, consider क्या करते हैं, कि यह एक lossless system है, यह lossless system है, यहाँ बीच में वैसे भी resistance नहीं है, हादा कि resistance है भी आगे चलकर load में, लेकि इसका lossless system आप consider कीजिए, तो lossless system के लिए क्या होगा, lossless का मतलब जितना energy लिया, उतना energy दिया, inductor अगर lossless माने, energy जितना लेगा inductor, उतना energy release करेगा, तो यानि पहला और दूसरा equation बराबर, यानि w in will be equal to, w in will be equal to, w out, तो from here क्या होगा, i1 plus i2 by 2 का term गया, आप direct expression लिखे, vs into t on, यहाँ मिलेगा vs into t on, will be equal to v naught minus vs into t off, from here what are you getting, from here you are getting, v naught into t off, v naught into t off, will be equal to, vs into t on plus t off, t on plus t off हो जाएगा, vs into t, vs into t, यहाँ से v naught की value होगा हम लिखे, तो v naught क्या होगा, vs into t divided by t off, vs into t divided by t off, अब t divided by t off, अब t divided by t off दिया गया है, आप कोई पढ़ा लिखा आदमी, आप आईड़ा आपके पास वो कहेगा, यार इसको alpha के form में convert करके दो, ठीक है, तो alpha के form में आप कैसे convert करेंगे, alpha के form में जब आपको convert करना होगा, आप क्या करोगे, alpha के form में आप यह दिखो के value, v naught will be equal to vs into, उपर में t राने दो, नीचे दिखो, t off को क्या दिखोगे, t minus t on, अब दोनों तरफ t से divide कर दो, उपर नीचे, t से divide कर दो, from here you will get v naught equal to vs into 1 divided by 1 minus alpha, और you are getting v naught equal to vs divided by 1 minus alpha, अब दिखी यहां पर, you know the value of alpha will always be less than 1, so if alpha is less than 1, then vs divided by some quantity, suppose vs divided by 0.5 यह क्या होगा, 2 vs, that means you can say that from here v naught is coming greater than vs, यानि आपको क्या मिलेगा, v naught is greater than vs, v naught यानि कि आपने जो vs 200 वोल्ट आउट्पुट लगाया था, और v naught कितना मिलडा है आपको, v naught आपको उससे अधीक मिलडा है, अधीक मिलने का मतलब है कि यह step up chopper हुआ, यानि यह chopper क्या हुआ, step up chopper हुआ, प्लिया, तो जब यह step up chopper हुआ, अब हमें समझना है कि सर यहां पर diode क्यों लगाया गया था, अब देखो इस diode का concept समझो, step up का मतलब क्या हुआ, यह voltage और यह voltage मिलकर जाधा हो गया, यानि कि हमारे पास यह मानलो vs था, ठीक है, यह vs था, अब हमारे पास यह voltage मानलो 200 है, यह voltage होगा है, हमारा 400, यह जब 400 होगा, यह कहाएगा हम आपको current देंगे, इसलिए डायोड लगा हुआ कि current का reverse flow ना हो जाए, that's why this diode is connected to stop the reverse flow of current, clear, तो यह रहा हमारा step up chopper का, जब यह step up chopper आपने बना लिया, step up chopper बनाने में आपने मेहनत की, पैसा आपने खर्च किया, step up chopper का बना कर, तो फिर आप कहोगे इसका application कहा है, क्यों, कहीं को इस्तिमाल करना है आपको step up chopper को, तो इसका application अगर हम देखें, इसका सबसे best application, एक ता आप समझ सकते हैं कि application कह होगा, आपके पास 200 volt है, 300 volt का चाहिए आपको supply, आप क्या करोगे, step up chopper लगाओगे, step up chopper यूज करोगे, बनाओगे, लेकिन दूसरा एक और इसका application है, जो कि आपको objectives में भी पूछे जाते हैं, application में हम दे रहे हैं, application, एक बहुत important application है, regenerative breaking, ब्रेकिंग, तो थोड़ा बहुत बतला देते हैं, regenerative breaking क्या होता है, यह हमारे पास motor है, यह हमारे पास motor है, motor के cross क्या होगा, back EMF, EB होगा, back EMF, EB होगा, अब क्या क्या जा रहा है, यह देखिए यहाँ पर एक आपने chopper लगा दिया, यह यहाँ पर chopper लगा हुआ है, और यह क्या है, डायोड है, और यहाँ पर यह source है, अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हम डायोड नहीं लगात पीज है अब क्या होता है कि जब यह चौपर हमारा हम था कि मोटर को ब्रेक कर रहे हैं उसमें आप क्या कर गे उसने हमारा टार्गेट होता है इसकी जो गया कि को चार्ज करने लगा या यहानि लिए इसके रीचे इन्डक्टिक्तButton कराश गतेगा अभी उसके हो जाएगा इसका गलिए इसके तो चार्ज सब्सक्राइब करने लगा और जैसे नहीं से आर्मेचर करेंट बाहर निकलने लगे इसका मतलब यह क्या होगा एक जेनरेटर के तरफ यह करने लगेगा इसको सप्लाइ दे रहा है इस सोर्स को चार्ज कर रहा है अब आपने स्टेप डाउन चौपर पढ़ लिया था अब भाई को एक ऐसा चौपर में आपको बतला रहा हूं जो की स्टेप डाउन दोनों चौपर के तरह काम कर सकता है उसका नाम है स्टेप अब और स्टेप डाउन चौपर यानि दोनों के तरह यह काम कर सकता है वोल्टेज को घटा भी सकते हैं वोल्टेज को बढ़ा भी सकते हैं तो इसको देखते हैं कैसे इसका सर्किट बनता है इसका हम लोग सर्किट को इसके सर्किट को हम लोग देखत से कि इसका सब्राइब है कि देखिए इसके सर्कुट के लिए यहां पर मैं बना रहा हूं यह बैटरी सिप अब मैं इसके केश में सिरीज में सुप्षे ले रहा हैँ यहां दे कि चॉह पर सीरीज लगा रहेगा और यह डायोड reverse direction में डायोड रहेगा एक load रहेगा एक load रहेगा और एक capacitor लगा दे रहा हूँ यह capacitor क्या करेगा voltage को कहीं कहीं balance करेगा एक capacitor लगा दे रहा हूँ LOAD load clear यह रहा हमारा circuit यह रहा हमारा circuit अब देखते हैं यह कैसे operate करेगा, how it will operate, तो पहला चीज़ देखते हैं, पहला हम लोग देखते हैं, कि यहाँ पर और यह वी नोट का डायरेक्शन यहाँ पर opposite होता है, यह हमारा वी नोट रहा है, clear, तो हम लोग पहला मोड देखते हैं, मोड वन, मोड वन में हम लोग देखते हैं, कि चौपर हमारा on है, चौपर हमारा on है, इसका मतलब T-on period में आप देख रहे हैं, तो T-on period में circuit क्या होगा, T-on period में circuit हमारा यह circuit एक बनेगा, एक circuit हमारा इस तरह का बनेगा T-on period में, clear, यह रहा हमारा Vs, यह रहा हमारा Vs, यह र तो अब क्या होगा यहां पर अब क्या होगा यहां पर अब देखिए यहां पर जब इंड़क्टर को इस तरह से अब करेंट दोगे सप्लाइब करेगा और इसके तुर जो करेंट फ्लो कर रहा है यह करेंट होगा यह करेंग वहां इन्दक्टर के थो फ्लो करना सुरू किया इसके एक क्रोस अभी वोल्टेज हेमारा Vs दो वोल्टेज एक्रोस्ट इंड़ीगों डू जाएक हम लोग एक सरकिट कुछ इस तरह का बनां गी लेते हैं This is I1, this is I2. Clear? तो जब maximum to minimum to maximum current जाएगा, यहाँ पर inductor क्या कर रहा है? एनर्जी ले रहा है. इस एनर्जी को क्या लिखेंगे? Vs into I1 plus I2 divided by 2 into t on. This is the first equation. This is the first equation. अब आएए mode 2 पर. अब ये mode 2 में क्या कह रहा है? Mode 2 में कह रहा है कि chopper को off कर दो. Chopper को off करने का मतलग ये T off period की बात करने है. You're talking about T off period. तो T off period में क्या होता है? T off period में क्या होता है? T off period में देखिए, T off period में हमारे पास ये chopper off हो गया. इस chopper का कोई connection नहीं रहा. जब इस chopper का कोई connection नहीं रहेगा T off period में, अब क्या होगा? सरकिट कुछ इस तरह से बनेगा येक हमारा इंडक्टर था और ये हमारा लॉड यह हमारा लोड है प्लस माइनस वी नौट है यहाँ पर देखिए अब इंडक्टर क्या करेगा भाई पहले इसने पोटेंशियल इस तरह से था प्लस माइनस बीद करेंट- आई अब क्या होगा current का तो direction same रहेगा आई अब तो डारेक्षिन अब voltage across the inductor will be reverse now it starts delivering it starts delivering the energy तो यह energy को जब deliver करने लगा तो इसका direction change हो गया और यहां पर V note की अगर हम बात करें यह V note हमें किसके बराबर हो गया VL is equal to V note आप क्या देखो कि VL is equal to V note जब यह inductor V is equal to V note हो गया हम लोग क्या करेंगे W आउट लिखेंगे W आउट यह inductor कितना energy दे रहा यह क्या होगा वियर के जगर V note लिखेंगे current क्या होगा current अब यहां भी क्या होगा current decrease करेंगा T of period में यह था हमारा T on period यह हमारा T of period और आप आप क्या देख रहे हैं यहां पर भी T on period में output voltage क्या था जीरो output voltage जीरो था और T of period में यह आपको output voltage मिल दा यह इसका भी अगर आपको T of divided by 2 into T of यह रहाँ equation 2 यह रहाँ equation 1 अब इन दोनों equation को क्या करेंगे W in is equal to W out from here you can write from here you can write Vs into T on Vs into T on will be equal to V not into T of तो यहां से आपको क्या मिलेगा V not will be equal to Vs into T on divided by T of तो Vs इसको क्या लिखेंगे Vs into जहां भी T on रहे T of के term को T minus T on लिख दो clear अब दोनों तरब T से divide करो यह denominator भी T से divide तो यहां साथ को क्या मिलना है V not equal to Vs into numerator मिलेगा alpha divided by 1 minus alpha now you are getting the expression of output as V not equal to Vs into alpha divided by 1 minus alpha तो जब हमें यह expression मिला है अब हम लोग check कर लेते भाई कि alpha क्या हो रहा है alpha क्या हो रहा है माल लेते हैं alpha हमारा है पहला केस हम मालते हैं alpha equal to 0.25 that means less than 0.5 इस case में V not क्या हो रहा है V not equal to Vs divided by 3 यहां पर V not मिलेगा Vs divided by 3 यहांनि कह सकते हैं इस case में step down chopper के तरह यह बार कर रहा है voltage को step down कर रहा है second case ले रहा है alpha is equal to 0.75 so here V not will be equal to 3 Vs here V not will be equal to 3 Vs that means यहां पर step up voltage को करना और जब alpha 0.5 लेंगे तो 0.5 divided by 0.5 it will be 1 if alpha is equal to if alpha is equal to 0.5 then V not is equal to Vs आप यहां से क्या समझते हो यहां से आप दो conclusion लिखो पहला लिखिए पहला conclusion लिखिए कि if alpha is less than 0.5 पहला conclusion लिखिए alpha less than 0.5 यह stiff down chopper के तरह काम कर रहा है अलफा कम, voltage कम, alpha जादा, voltage जादा, clear यहां सा ऐसे याद रखना भाई कभी अगर इसमें भूल जाओ, alpha कम, voltage कम, alpha जादा, voltage जादा, clear यह रहा हमारा step up, down chopper, step up, down chopper, clear तो अब हम लोग यहां पर कुछ numerical questions को देख लेते हैं, यहां पर इतो numerical questions को discuss करते हैं और उससे पैदे अगर मैं comparison लिखूं तीनों output voltages का, तो comparison क्या होगा output voltage का वो देखिया, comparison अगर लिखा जाए output voltages का, वो comparison हमें क्या मिल रहा है आप लिखिये पहला step down, chopper, दूसरा step up chopper, और तीसरा step up, down यह हमारा तीन chopper है, इसमें आपने पहले में क्या दिखा था, इसमें pulse width कहा मिल रहा था pulse width, pulse width, देखो भाई, यह comparison बहुत जरूरी है, pulse width आपको कहा मिल रहा था T-on period में pulse width मिल रहा था, यहाँ पर कहा मिल रहा था pulse width, T-on period में pulse width मिल रहा था यहाँ पर कहा मिल रहा था, T-on period में pulse width मिल रहा था, clear दूसरा देखिए, V note is equal to क्या लिखा था आपने, alpha vs, यहाँ पर क्या लिखा था, V note is equal to V0 is equal to Vs divided by 1 minus alpha और तीसरा case में इसमें क्या आपने लिखा था V0 is equal to Vs into alpha divided by 1 minus alpha तीसरा यहाँ पर जो chopper switch आपने लगाए था देखो यही पर लोग भूलते हैं chopper switch यहाँ पर कहा है series में तीसरे में इसमें क्या है chopper switch chopper switch यहाँ पर है हमारा parallel में और तीसरे में क्या क्या आपने inductor और chopper का position interchange कर दिया यहाँ पर हमारा chopper कहा है यहाँ पर chopper है हमारा chopper fit से series में आ गए clear और तो chopper series में inductor parallel में inductor पहले में तो है ही नहीं यहाँ पर inductor है inductor इसमें series और इसमें inductor कहा है inductor यह inductor है यह याद रखेगा इतना आपको जान इतनी जानकारी है आप सारे इसके सॉल कर सकते हैं और जो कि आपको सेमेस्टर एक्जामेशन में जरूर पूछा जाता है और आप कोई गेट के गामी नीरगर होते हैं वहाँ भी आपको निम्रिकल कोस्टन वूछा जाएगा अब लोग कुछ निम्रिकल को संस्कों डिसकर सकते इंसक्रिक ठीक है तो पहला कॉस्टन लेते हैं पहला कोश्टन दिया हुआ है पहला कोश्टन के step up chopper दिया गया है step up chopper यह PS 13 के किताब में दिया गया numerical question है उसी को मैं solve कर रहा हूं step up chopper है इसमें input voltage of 220 volt दिया गया है यह विए सिकल तो 220 volt दिया गया है दूसरा दिया गया है output voltage दिया गया है 660 volt दूसरा दिया गया है if the conducting time of थारिस्टर चॉपर इस हंडेड माइक्रो सेकेंड कि यह दिया गया है conducting time of थारिस्टर चॉपर यह दिया गया हंडेड माइक्रो सेकेंड compute the pulse of output voltage you have to compute pulse width of output voltage तो भाइब step up chopper step up chopper में pulse width का होता है जब chopper off होता है तब chopper off होता है तब pulse width आता है आपको t of calculate करना है यह बहुत आसानी से calculate कर लोगे इसी में दूसरा पार्ट दिया गया है इसी में कि if in case output pulse width is half दूसरा केस दिया गया है टी ओफ डैस इस इकल टू टी ओफ डिवाइड बाइड बाइड वाइड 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 वू उस केस में आप क्या करो के और कर सॉल्यूसरी पराईए आप दो तीन लाइन में इसका आशर लिख सकते हो इसका देखो टीओफ परता कर रहा है यहां क्या करते हैं व i4 और वाइड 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 वा इसका मतलब क्या हो आलफा अलफा इकल cousin 2 हूँ 2 això यहां Tion divided by Alpha Tion क्या है? 100 Microsecond 100 Microsecond divided by Alpha is 2 by 3 तो यहां से क्या होगा? यहां से आपका जाएगा 150 Microsecond Tion आ गया 150 Microsecond तो भाई जब Tion आ गया तो Tion क्या होगा? Tion will be equal to T minus Tion that means 150 minus the value of Tion is 100, so it will be equal to 50 Microsecond मिल गया इसका आंसर? 50 Microsecond this is the answer of first question pulse width मिल गया दूसरे case में क्या कह रहा है? T of dash is equal to T of by 2 pulse width has been reduced to half, तो यह क्या हो जाएगा? 50 by 2 that means 25 Microsecond बाई जब यह 25 Microsecond मिला है यह 25 Microsecond मिला है तो हमें क्या calculate करना है? हमें calculate करना है output voltage dash तो output voltage dash अगर आप calculate करें output voltage तो output voltage आप calculate कर सकते हो V0 will be equal to how much? V0 will be equal to Vs into 1 by 1 minus alpha तो आप देखिए यहाँ पर alpha calculate करना पड़ेगा हमें बिना alpha का काम नहीं चलेगा तो जब T of dash है 125 तो यहाँ से T on dash क्या होगा? यह 150 फ्रिक्वेंसी को सेम रखा है एनी time period, सेम तो T on dash होगा है 125 microsecond तो यहाँ से alpha क्या होगा? 125 divided by 150 150 यह रहा हमारा alpha यह रहा हमारा alpha यह रहा हमारा 5 by 6 5 by 6 यह क्या होगा? 220 into 1 by 1 minus 5 by 6 यहाँ की 220 into 6 1320 microsecond 1320 volt 1320 volt यहाँ रहा output voltage आएगा यह रही आपने क्या किया? pulse width को और घटा दिया pulse width को आपने घटा दिया आपका output voltage इंक्रीज कर गया output voltage आपका बढ़ गया पल्स width को आपने घटाया था output voltage आपका बढ़ा यह अगर analysis के तौर पर 20 तरह के questions पुछे जाते हैं आप इसमें क्या किया करना? कि कुछ-कुछ examples लेकर values पूट कर देना और वहां से आप answer लिख लेना यह रहा हमारा पहला question का solution हमें मिल गया फर्स question का अब second question discuss करते हैं अब second question discuss करते हैं इसी में अब second question में step up, down, chopper दिया गया है यह voltage को step up भी करेगा और यह step up, down भी करेगा step up, down, chopper तो इस case में देखते हैं क्या-क्या data दिया गया है अगर आप data को लिख देते हैं सही से क्या पूछा गया है यह आप लिख देते हैं आपको answer मिल जाएगा then you will definitely get an answer तो देखे क्या दिया गया है input DC voltage of 220 volt और output जैसा की फिट से 660 volt दिया गया है conduction time of thyristor tion दिया गया है 120 microsecond आपको calculate करना है pulse width of load voltage pulse width यहां भी क्या होगा t of period ही calculate आपको करना है इक pulse width of load voltage increase अब दूसरा case बतला रहा है कि t of dash यह जो pulse width है इसको 3 times बढ़ा दिया गया है और f क्या है constant है f जो है वो constant दिया गया है फिर आपको calculate करना है new value of output voltage new value of output voltage clear तो इसके solution पर आते हैं हम लोग इसको कैसे solve किया जाए आप देखिए direct formula लिखिए direct आप formula लिखिए यहां पर v note will be equal to vs into alpha by 1 minus alpha v note क्या है 660 equal to 220 into alpha by 1 minus alpha यहां से आप क्या देखोगे यह 3 से multiply कर देगा यह 3 equal to alpha divided by 1 minus alpha 3 minus 3 alpha equal to alpha from here alpha is equal to 3 by 4 alpha is equal to 3 by 4 तो once you got the value of alpha once you got the value of alpha now what will you write alpha को जब आप पता कर चुके है यहां से T निकाल दोगे which is equal to T on by T T on क्या है T on है 120 microsecond divided by T divided by T तो यहां से क्या होगा T will be equal to 120 into 4 by 3 120 into 4 by 3 that means 160 microsecond total time मिला 160 microsecond तो यहां से time period क्या होगा T of T of यानि पॉलसीट फॉलसीट तो टी माइनस T on that means 160 minus 120 इतिल बीकल तो 40 microseconds यह रहां मारा first question का answer आगया इसके second part में क्या कहा जा रहा है T of dash is equal to 3 times of T of यानि 3 times of T of यानि 3 times of 40 इतिल बीकल तो 120 microsecond F को constant रखा गया है F को जब constant रखा गया तो T on क्या होगा T on होजाएगा total time है 160 to 160 minus 120 160 minus 120 that means 40 microsecond यानि T on और T of एक दूसरे को replace कर दिया तो जब ये condition हमें मिल गया है alpha क्या होगा T on divided by T that means 40 divided by 160 1 by 4 तो यहां से क्या होगा यहां से जब आप calculate करोगे V note it will be equal to 220 into alpha 1 by 4 divided by 1 minus 1 by 4 तो यहां से मिलेगा 220 divided by 3 73.33 volt will be the answer 73.33 volt will be the answer तो आपको यहां पर आपने देखा कि step up chopper आपका हो गया step down chopper हो गया और तीसरा step up step down chopper हो गया मैंने आपको बतलाया था कि जो syllabus में आपको buck regulator दिया गया है boost converter दिया गया buck boost converter तो मैंने difference इतना ही बतलाया था कि chopper में क्या करते हैं filters लगा देते हैं यहां तो वह लगाने के बाद chopper क्या होता है लखाने के बाद chopper हमारा buck converter boost converter बन जाता है यहीं वहां पर आपको क्या होता है waveform मतलब जढ़ा better waveform आता है ज़्यादा वहां पर waveform अधीड आने के मतलब harmonics कम होगा better waveform कम होगा लेकिन जब आप गेट का पेपर दोगे तो गेट के पेपर में चौपर से कम कोस्तिन और ज्यादा कोस्तिन पूछे जाते हैं बग कंवर्टर बुस्ट कंवर्टर बग कंवर्टर से बट वर राइट इस वहां पर आप देख लेना तो मैं क्या करूंगा कि अभी मैं यह तीनों सब्सक्राइब कर दोगा उसके बाद यह चैप्टर कंव्लीट हो जाएगा जो कि आपको समेस्टर में बढ़ना है और उसके बाद में एक्स्ट्रा क्लास जो की गेट में पूछे जाते हैं उस पर भी मैं एक्स्ट्रा दो लेक्शर अपलोड कर दोगा जहां से कि आप सब्सक्राइब तो मुझे लगता है कि आज का क्लास आप लोगों का हो गया आप इन दोनों टॉपिक को अच्छे से इसका नोट्स बना लिएगा और भी कोस्टन्स इसका आप प्रैक्टिस कर सकते हैं तो यह टॉपिक काफी आसान आपको लग रहा होगा आपने फिर हम लोग रेक्टिफायर स्टार्ट करेंगे यह एक निस एक तूदिस्टी करेंगे